एक दिन ऐसा आएगा जब मानव मानव को खाएगा, मरते हुए शेरों से जंगल के राजा की याद दिलाएगा। जब जंगल का राजा ही लुप्त हो जाएगा तो कैसे आहार श्रृंखला अपना चक्र पूरा घुमाएगा। तब हर प्रजाति का अंत धीरे धीरे हो जाएगा और तब मानव मानव को खा जाएगा, तब मानव मानव को खा जाएगा। नमस्कार, आज मैं ईशा आप सभी के समक्ष पर्यावरण विषय पर अपने विचार प्रस्तुत करना चाहती हूँ। दोस्तों, जहाँ देखो धुआं धुआं सा है, जहाँ देखो भागती गाड़ियाँ, उठता धुआं, नदियों में बहता गंदा पानी, कंक्रीट का जंगल बने शहर, और उस पर हम ये दावा करते हैं कि ये धरती स्वर्ग से भी सुंदर है। मैं जानना चाहती हूँ आज के इस प्रबुद्ध समाज से, क्या वास्तव में ईश्वर ने हमें ऐसी ही धरती सौंपी थी? तो शायद मेरे मन की तरह आपका मन भी यही गवाही देगा, नहीं, बिल्कुल नहीं। हम इंसानों ने ईश्वर के खजानों को न केवल दोनों हाथों से लूटा है, बल्कि उसे नष्ट करने में भी कोई कसर नहीं छोड़ी। पर किसी समझदार इंसान का कहना है, जो बीत गई सो बात गई, अब आगे की सुधि ले। वैसे भी समय रहते अपनी गलतियों को सुधार लेना मूर्खता नहीं, समझदारी है। विश्व के बड़े-बड़े देशों में बढ़ते तापमान, बिगड़ते पर्यावरण और प्रदूषित होती प्रकृति पर गहन विचार किया गया और कुछ ऐसे उपाय सोचे गए जो हमारी प्रगति में बाधा भी ना बने और न ही हमारे पर्यावरण के दामन को तार-तार कर सकें। परंपरागत ईंधन जैसे डीजल, पेट्रोल और एलपीजी का प्रयोग कम किया जा रहा है। एलपीजी का स्थान बायोगैस ने ले लिया है। बायोगैस ही ईंधन का एक ऐसा प्रकार है जिसे बार-बार उपयोग में लाया जा सकता है। इससे मनुष्य और पशु पक्षियों से उत्पन्न अपशिष्ट का सदुपयोग हो जाता है और हमारे पर्यावरण को भी कोई हानि नहीं पहुंचती। इसी प्रकार जल ऊर्जा, पवन ऊर्जा व ज्वारीय ऊर्जा का प्रयोग किया जाता है। सरकार द्वारा भी इस दिशा में गंभीरता से सक्रिय कदम उठाए गए हैं। आज जनहित में विज्ञापन जारी किए जाते हैं, जिन्हें देखने, सुनने और पढ़ने के बाद लोगों में जागरूकता फैल रही है। देश के युवा वैज्ञानिक लगातार इस दिशा में प्रयासरत हैं कि आज की आधुनिक पीढ़ी पर्यावरण के प्राकृतिक संसाधनों पर अपनी निर्भरता कम कर दे। वनों का संरक्षण, वृक्षारोपण और प्रकृति को बचाने के कई कानून बने हैं और उन्हें सख्ती से लागू भी किया जाता है। आज हर देशवासी का सपना है कि वह भारत को प्रकृति की गोद में सुरक्षित करते हुए प्रकृति से अपने रिश्ते को एक नई पहचान दे। मेरे विचार से यदि हम परंपरागत ईंधनों का प्रयोग छोड़कर गैर परंपरागत ईंधनों का उपयोग शुरू कर दें तो हमारी प्रकृति में सुधार होने लगेगा और वह दिन जल्द आएगा जब हमारी प्रकृति को उसका सुंदर सलोना रूप वापस मिल जाएगा।
फिर आने वाली पीढ़ियां अपनी पीठ पर ऑक्सीजन का सिलेंडर नहीं लटकाएंगी। तो आइए दोस्तों, आइए मिलकर शुरुआत करें इस अभियान की, जब एक कड़ी से दूसरी कड़ी जुड़ती जाएगी और हमारी प्रकृति में सुधार होने लगेगा। यह कार्य थोड़ा कठिन ज़रूर है, मगर असंभव कदापि नहीं। ज़माना रंग अपना कुछ न कुछ सब पर चढ़ाता है, ज़माना रंग अपना कुछ न कुछ सब पर चढ़ाता है, मगर कुछ लोग रंग अपना चढ़ाते हैं ज़माने पर। अमन से ज़िंदगी बनती तो हम सब बना लेते, अमन से ज़िंदगी बनती तो हम सब बना लेते, नवाजिश जब तलक उसकी न हो तो कुछ हो नहीं सकता, तो कुछ हो नहीं सकता। धन्यवाद।